हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आज हम गाजर और कच्चे नारियल से बनने वाली recipe सीखेंगे। तो चलिए चलते हैं किचन की तरफ़ और सीखते हैं।
हम कच्चा नारियल लेंगे। नारियल का जो ऊपर का हिस्सा है, उसे हम निकाल देंगे नाइफ की मदद से और इसके छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे। देखिए, हमने सभी को छोटे छोटे पीसेस कर लिए। अब हम मिक्सी जार में इसे रख के ग्राइंड कर देंगे और हम पानी नहीं डालेंगे और ना दूध, ऐसे ही ग्राइंड करेंगे। देखिए, ग्राइंड हो चुका। अब हम गाजर लेंगे और गाजर को भी हमने कट कर लिया है। अब हम कुकर में इसे डाल के बॉयल कर लेते हैं और हम एक कप के करीब में दूध लिए हैं। देखिए, बॉयल हो चुका है। अब हम इसे मिक्सी में डाल के ग्राइंड कर लेंगे। लिक्विड हमारा रेडी हो चुका है। अब हम गैस पर कढ़ाई को रख देते हैं और उस दो टेबल स्पून के करीब में हमने घी लिया है। अब हमने जो नारियल पिसा हुआ था उसे हम डाल के रोस्ट कर लेंगे, भून लेंगे और फ्लेम धीमी होनी चाहिए और हम इसे बराबर चलाते रहेंगे। और गाजर का जो पेस्ट है हम बाद में डालेंगे जब नारियल हमारा भुन जाएगा, भुन चुका है। अब हम पेस्ट को डाल के इसे मिला लेते हैं नारियल में। देखिए इस तरीके से हम मिला लेंगे। हमें बराबर चलाते रहना है। अब हम इसमें आधा कटोरी के करीब में चीनी लिया है। आप चीनी अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, कम ज़्यादा। और इसे भी हम मिला देंगे। देखिए हमारी चीनी मिल चुकी है, मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसमें मिल्क पाउडर लेंगे। हम तीन टेबल स्पून के करीब में मिल्क पाउडर लिए हैं और इसे भी हम अच्छे तरीके से मिला लेंगे। अब हम इसमें आधा टेबल स्पून के करीब में इलायची पाउडर डालेंगे और सभी चीज़ों को हम मिला लेंगे। देखिए हमारा हलवा कढ़ाई छोड़ने लगा है।
और हम बराबर इसे चलाते रहेंगे, छोड़ेंगे नहीं। देखिए रेडी हो चुका है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और एक प्लेट लेते हैं और तेल को हम ग्रीस कर लेंगे इस तरीके से चारों तरफ़। अब हम इसे इसमें सेट करके इस तरीके से रख देंगे और काजू और बादाम छोटे छोटे पीसेस करके ऊपर गार्निश कर लेंगे गाजर के हलवे के ऊपर। आप गाजर का हलवा कहिए या नारियल का, दोनों मिक्स है। हम इसे गाजर का हलवा नाम दे रहे हैं और आप एक बार ज़रूर बनाइए, बहुत ही अच्छा बनता है। और देखिए इस तरीके से हम गार्निश कर लेंगे और हम छोटे छोटे पीसेस कट कर लेंगे और ये सर्व के लिए रेडी हो चुका है। आप ज़रूर इस recipe को बनाइए एक बार और कमेंट में ज़रूर बताइए आपको कैसा लगा।
दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में नई recipe के साथ। तब तक के लिए ओके, बाय बाय।